पाँच हजार सालों बाद भगवान श्री कृष्ण के घर पर मिला कुछ ऐसा जिसने वैज्ञानिकों के भी पसीने छुटवा दिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको महसूस होगा कि आप द्वापर युग में आ गए हैं। शुरुआत करने से पहले सभी कृष्ण प्रेमी कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें। इस घटना की शुरुआत होती है उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर से, जहां सीमा नाम की एक लड़की विज्ञान की पढ़ाई कर रही थी। वो जब भी अपने आसपास कोई धार्मिक गतिविधियां देखती थी तो विज्ञान के आधार पर वो उनका बहुत मजाक उड़ाया करती थी। परंतु कहते हैं ना, शेर को एक न एक दिन सवा शेर जरूर मिलता है। एक दिन जब सीमा भगवान श्री कृष्ण के मंदिर में जाकर वहाँ की संस्कृति का मजाक उड़ा रही थी, तभी वहाँ के पंडित जी को बहुत गुस्सा आ गया। उन्होंने कहा कि तुम अभी भगवान की शक्ति से अपरिचित हो, लेकिन जिस दिन तुमने इसका साक्षात्कार कर लिया उस दिन तुम्हारी बोलती बंद हो जाएगी और तुम्हारा ये विज्ञान भी धरा का धरा रह जाएगा। जिसके बाद उन्होंने सीमा को मथुरा जाने के आदेश दिए। उन्होंने कहा कि तुम्हारा यह सारा भ्रम वहीं पर टूटेगा, क्योंकि वहां रोजाना बड़े बड़े चमत्कार होते हैं। सीमा ने भी इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और वो अपने कैमरे के साथ मथुरा के लिए रवाना हो गई। जिसके बाद वो कृष्ण जन्म स्थल पर पहुंची, परंतु उसका कैमरा बाहर ही रोक दिया गया और वहां पर उसे पता चला कि यहाँ से नंद बाबा श्री कृष्ण को लेकर के नंदगांव चले गए थे। अगर आपको चमत्कार देखने हैं तो वहीं पर जाना होगा। जिसके बाद वो मथुरा से 55 किलोमीटर दूर नंदगांव पहुंची। यहाँ पर यशोदा महल और नंद महल दोनों ही उपस्थित है, जहाँ पर भगवान श्री कृष्ण का बचपन बीता है। इसे ही भगवान श्री कृष्ण का घर भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने अपनी सारी बाल लीलाएं यही नंदगांव में की है। यशोदा महल के अंदर पहुंचकर उसने उन सभी जगहों के दर्शन किए जहां पर कान्हा लीला रचते थे। वहीं पर माता यशोदा की रसोई भी उपस्थित है, जहां पर वो भगवान श्री कृष्ण के लिए पकवान तैयार किया करती थी। पूरे महल में घूमने के बावजूद भी सीमा के सामने कोई चमत्कार नहीं हुआ। वो जोर जोर से हंसने लगी, परंतु जब वो यशोदा महल के बाहर पहुंची तो एक साधु ने उसके मन को पढ़ लिया और उससे कहा कि अगर तुम चमत्कार देखना चाहती हो तो इसी यशोदा महल में रात के 12 बजे आना, तुम्हारी आंखें फटी की फटी रह जाएगी।
जिसके बाद सीमा रात्रि 12 बजे चुपचाप छुपके से यशोदा महल के अंदर पहुंच गई। जब वो थोड़ा और अंदर गई तब उसने देखा एक निश्चित क्षेत्र में से बहुत तेज रोशनी आ रही थी। जब उसने पास जाकर के वहाँ का नज़ारा देखा तो सीमा की आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि उस स्थान पर बहुत सारी गौ माताएं थी और एक तीन से चार वर्ष का बालक उन गौ माता के थनों पर मुंह लगा करके बड़े ही प्यार से दूध पी रहा था। दरअसल उस समय सीमा को साक्षात भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप में दर्शन हुए थे। ऐसा नज़ारा देखकर और भगवान के तेज को देखकर उसकी आंखें मंत्र मुग्ध हो गई और सीमा उसी स्थान पर बेहोश हो गई। अगली सुबह वहां स्थित कुछ लोगों ने सीमा को जगाया। उसने यह पूरी घटना रात्रि को कैमरे में भी कैद की थी। जब उसने लोगों को वो दिखाना चाहा तो उसमें गौ माता तो साफ नजर आ रही थी, परंतु कोई भी तीन से चार वर्ष का बालक उस वीडियो में नहीं दिख रहा था, जिसे देखकर सीमा के रोंगटे खड़े हो गए। वो उठ करके राधे राधे के जयकारे लगाने लगी। उसने अपने साथ घटित इस घटना के बारे में नंद गांव के लोगों को बताया। उनका कहना था कि जब भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था तब नंद बाबा ने दो लाख गायों का दान किया था और यशोदा महल के गौशाला में जो एक श्याम वर्णी गाय है, ये उन गायों की ही वंशज है जिसका दूध पीने भगवान बाल स्वरूप में आज भी यहाँ आते हैं। इतना बड़ा चमत्कार देखकर सीमा के भी पसीने छूट गए। हमेशा विज्ञान के आधार पर तर्क वितर्क करने वाली सीमा आज भगवान की भक्ति में रम गई थी। पूरा मथुरा और पूरा वृंदावन घूमने के बाद वो कानपुर के उसी मंदिर में पहुंची और पंडित जी के पैर पड़कर उनसे माफ़ी मांगी और उनसे कहा कि मैं अपनी गलती के लिए शर्मिंदा हूँ। मुझे इस बात का एहसास हो चुका है कि हमारे आसपास कण कण में केवल भगवान श्री कृष्ण ही विद्यमान हैं। इस घटना को लेकर दोस्तों आपके क्या विचार है हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय श्री कृष्ण तो लिखे ही लिखे, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आपको हमेशा ऐसी सत्य चमत्कारी घटनाएं देखने को मिलती रहें। अभी के लिए आप सभी दर्शकों को राधे राधे।